प्राकृतिक खेती पर्कित के सहारे प्राकृतिक संसाधन से हम लोग जो है महामना पूरी कालोनी दियेचू के पीछे प्रियोक कर रहे हैं और यहां पर हम लोग किसानों के लाकर दिखाएंगे किसान अपनी खेती अपनी खाद अपना बीज अपना स्वार का तक्नीकी अपना करके सहर वास्नों को दिखाएंगे हर किसान के पास थोड़ा बहुत जमिन होता है घर खाने के लिए कोशक ततों से भरपूर और सधी उनों यूप हम साग सब्जी उदा सकते हैं मिना सिंग्जी और यह प्रयास कर रही है बनारे चिले के महिला महिलाओं को अग्रसर करने के लिए यह प्रेहणा की सुरोत है जरा से बताएं दिया तो मेरा मानना है कि प्रक्ति खेती आज के लिए आज की यूग के लिए वर्दान है जिस प्रकाव से विदेशी कंपनिया भारत में आ रही है और जिस स्वीट से केंजो फटलाइजर धरले से इंडिया में बिक रहा है मेरा मानना है कि बहुत ही कम देश है जहां पर केंजो फटलाइजर इतना ज्यादा मात्रा में इस्तमाल किया जा रहे जबकि देशी गाय और प्रक्ति खेती यह सब हमारी पुरानी पद्रत्री थी तेकि यह सारी चीजों को हम लोग फटम कर दिये हैं मेरा मानना है कि जब तक हम लोग इन सभी चीजों पर फिर से ध्यान नहीं देंगे ओ दिन दूर नहीं है कि आने वाले समय में बहुत सी तकलिफों का सामना करना पड़ेगा हम लोग को इसने हमारा मानना है कि तक्री खेती अभी भी हमारे पास समय है कि यह से फोकस किया जा कि कर दो चान वाले घुल